आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गूगल के अपडेट Google Hummingbird पर। Hello and welcome back to another video. My name is Danish and you are watching Digital Mentor. इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने हमारी लास्ट वीडियो जो कि गूगल पेंगुइन और गूगल पैंडा पर थी वो नहीं देखी है तो आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके उन वीडियो को देख सकते हैं और आप समझ सकते हैं कि किस तरह गूगल के अपडेट काम करते हैं, कब वो रिलीज़ हुए और किस तरह उनसे बचा जा सकता है। तो बढ़ते हैं अपने आज की वीडियो Google Hummingbird की तरफ। आज की इस वीडियो में हम Google Hummingbird को थ्री सिंपल स्टेप में समझेंगे। Step number one, Google Hummingbird क्या है और किस तरह ये काम करता है। Step number two, Google Hummingbird से किन वेबसाइट को खतरा है। स्टेप नंबर थ्री, किस तरह Google Hummingbird से बचा जा सकता है। If you don't subscribe my channel, please do subscribe our channel for latest updates. Google Hummingbird 20 अगस्त 2013 को रिलीज़ हुआ था। इससे पहले गूगल दो और अपडेट लॉन्च कर चुका था जिन पर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। The first one is Google Panda and the second one is Google Penguin. Google Hummingbird एक ऐसा एल्गोरिदम है जो ये इंश्योर करता है कि स्पेसिफिक क्वेरीज को ही बेस्ट रिजल्ट शो हो। Google Hummingbird का मेन पर्पस यूज़र की क्वेरीज को अच्छे से समझकर उसे बेस्ट रिजल्ट शो करना है। इसके अलावा ये कॉन्वर्सेशनल सर्च पर भी काम करता है। जब आप कोई क्वेरीज गूगल पर सर्च करते हैं तो ये उस क्वेरीज को कंप्लीट करके आपको बेस्ट रिजल्ट शो करता है। चलिए इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए आपने सर्च किया फूड, तो ऐसे में आपका क्वेश्चन कंप्लीट नहीं है। मे बी हो सकता है आप किसी तरह का फूड खाना चाहते हो या फूड ब्लॉग पढ़ना चाहते हैं, तो ऐसे में सर्च इंजन आपके कीवर्ड में कुछ और कीवर्ड ऐड करके आपको नियर बाय कुछ रेस्टोरेंट शो करेगा। जिन लोगों ने फूड पर क्वालिटी कंटेंट लिखा होगा आपको वो रिजल्ट में शो होगा। Google Hummingbird long tail keyword पर काम करता है जिसमें विजिटर की क्वेरीज को अच्छे से समझा जा सके। Google Hummingbird उन सभी वेबसाइट के लिए एक अच्छा ऑप्शन है जो अपने ब्लॉग में लॉन्ग टेल कीवर्ड यूज़ करते हैं। Step number two, Google Hummingbird से किन वेबसाइट को खतरा है? हमिंगबर्ड से उन सभी वेबसाइट को खतरा है जो अपने कंटेंट में कीवर्ड स्टफिंग करते हैं, जो लोग लो क्वालिटी कंटेंट बनाते हैं और विजिटर को आधी अधूरी जानकारी मिल पाती है। उन सभी वेबसाइट को Google Hummingbird की तरफ से पेनल्टी मिल सकती है। हमारा लास्ट और मेन स्टेप, किस तरह Google Hummingbird से बचा जा सकता है। Google Hummingbird से बचने के लिए लॉन्ग टेल कीवर्ड का यूज़ करें। अपने कंटेंट में दो से ढाई परसेंट कीवर्ड का यूज़ करें, कीवर्ड स्टफिंग ना करें और अपनी वेबसाइट पर स्पैमिंग ना करें। तो आज का टॉपिक यहाँ ख़त्म करते हैं। I believe आपको Google Hummingbird अच्छे से समझ में आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए। And thanks for watching Digital Mentor.